वक्रतुन्द महाकाई शुर्यकोटी समप्रफ निर्विग्नम कुर्मेदे ओ शर्वकारे शर्वदा जे मातादी राधे राधे आई ये सुनते हैं करवाचोध की सभी कथाएं एक साथ करवाचोध के ब्रत सम्बन्ध में कई लोग कथाएं प्रचलित हैं एक बार पांडू पुत्र अर्जुन तपस्या करने नील गिरी नामक परवत पर गए इधर द्रोपनी बहुत परिशान थी उनकी कोई खबर नव मिलने पर उन्होंने क्रिश्न भगवान का ध्यान किया और अपनी चिंता व्यक्त की क्रिश्न भगवान ने कहा बहना इसी तरह का प्रस्न एक बर माता पार्वती ने संकर जी से किया था तब संकर जी ने माता पार्वती को करवाचोध का ब्रत बतलाया इस ब्रत को करने से इस्त्रियां अपने सुहाग की रच्छा हर आने वाले संकर से वैसे ही कर सकती हैं जैसे एक ब्राम्हाड ने की थी प्राचिनकाल में एक ब्राम्हड था उसके साथ लड़के एवं एक बुडवती लड़की थी एक बाई लड़की मायके में थी तब करवा सवत का ब्रत पड़ा उसने ब्रत को बिधी पुर्वक किया पूरे दिन ने जला रही कुछ खाया पिया नहीं पर उसके सातों भाई परिसान थे कि बहन को प्यास लगी होगी भूख लगी होगी पर बहन चंद्रोदय के बाद ही जलगरहर करेगी भाईयों से रहा नहीं गया उन्होंने साम होते ही बहन को बन आउटी चंद्रोदय दिखा दिया एक भाई पिपल की पेड़ पर छल्नी लेकर चढ़ गया और दीपक जलाकर छल्नी से रोशनी उद्पन कर दी तभी दुसरी भाई ने नीच्चे से बहन को आवाद दी देखो बहन चंद्रोदय मा निकलाया है पूझनकर भोजन ग्रहर करो बहन ने भोजन ग्रहर किया उनसे उसका दुख न देखा गया, ब्राम्हर का निया ने उनके पैर पकड़ लिये और अपने दुख का कारण पूछा, तब इंद्राडी ने बताया, तुने बिना चन्र दर्शन किये, करवा चोथ का ब्रत तोड़ दिया, इसलिए यह कष्ट मिला, अब तु वर्स भर की च शवभाग्यवती हो गई, इसलिए प्रतेकिस्त्री को अपने पती की दीरघायू के लिए यह ब्रत करना चाहिए, द्रोपदी ने यह ब्रत किया, और अरजुन शकुसर मनुमांशित फल प्राप्त कर वापस लटाए, तभी से अपने अखंड सुहाग के लिए हिंदु महि लाएं करवा चोथ ब्रत करती हैं, एक और कथा की अनसार, बहुत समय पहले की बात है, एक साहुकार के साथ बेटे और उनकी एक बहन करवा थी, सभी साथो भाई अपनी बहन से बहुत प्यार करते थे, यहां तक कि वे पहले उसे खाना खिलाते और बाद में स्वेम खाते एक बार उनकी बहन ससुरार से माईके आई हुई थी, शाम को भाई जब अपना ब्यापार बेवशाय बनकर घर आये तो देखा, उनकी बहन बहुत ब्याकुल थी, सभी भाई खाना खाने बैठे और अपनी बहन से भी खाने को आग्रह करने लगे, लेकिन बहन ने बताया कि उसका आज करवाचोट का निजल ब्रत है, और वह खाना सिर्फ चन्रमा को देकर उन्हें अर्ग देकर ही खा सकती है, चुकि चन्रमा अभी तक नहीं निकला है, इसलिए वह भोग प्यास से ब्याकुल हो उठी, सबसे छोटे भाई को अपनी बहन की हालत देखी नहीं गई, और वह दूर पीपल के पेड़ पर एक दीपक जलाकर चलनी की योट में रख दिया, दूर से रेखने पर वह ऐसा प्रतीत होता है कि जैसे चतुर्थी का चाद उदित हो रहा है, इसके बाद भाई अपनी बहन को बताता है कि चाद निकलाया है, तुम उसे अर्ग देने के भूजन कर सकती हो, बहन खुशी के मारे सीड़्ियों पचड कर चाद को देखती है, उसे अर्ग देकर खाना खाने बैठ जाती है, वह पहला टुकड़ा मूह में डालती है तो उसे छीका जाती है, दूसरा टुकड़ा डालती है तो उसमें बाल निकलाता है, और जैसे ही त पीसरा टुकड़ा मुह में डालने की कोशिस करती है तो उसके पती की मृत्यू का समाचार उसे मिलता है वह बौखला जाती है उसकी भावी उसे सच्चाई से अउगत कराती है कि उसके साथ ऐसा क्यों हुआ करवा चवतकाबरत गलत तरीके से तूटने के कारव देवताउस से नाराज हो गए है और उन्होंने ऐसा किया है सच्चाई जानने के बाद करवा निश्चे करती है कि वह अपने पती का अंतिम संसकार नहीं होने देगी और अपने सतित्व से उन्हें पूर्णर जीवन दिलाकर रहेगी वह पूरे एक साल तक अपने पती के सव के पास बैठ सत्रित करती है एक साल बार फिर करवा चॉत का देना एता है उसकी सभी भावियां करवा चॉत का ब्रत रकती हैने जब हावियां उससे आसिरबाद लेने आती हैं, तो वह प्रतेक भावि से यम् सूई ले लो पी सूइ देदो मुझे भी अपनी जैसी सुहागन बना दो ऐस सा आग्रह करती है लेकिन हर बार भावी उसे अगली भावी से आग्रह करने को कहकर चली जाती है इस प्रकार जब छठे नंबर की भावी आती है तो करवा उससे भी यही बात दोहराती है यह भावी उसे बताती है कि चुकि सबसे छोड़े भाई की वज़र से उसका ब्रत्ट कर सकती है इसलिए जब वह आये तो तुम उसे पकड़ लेना और जब तक वह तुम्हारी पती को जिन्दा न कर दे उसे नहीं छोड़ना ऐसा कहकर वह चली जाती है सबसे अंत में छोटी भावी आती है करवा उनसे भी सुहागिन बनने का आगरह करती है लेकिन वह टाल मटोली करने लगती है इसे देख करवा उन्हें जोर सी पकड़ लेती है और अपने सुहाग को जिन्दा करने के लिए कहती है भावी उससे छुडाने के लिए नोचती है लेकिन करवा नहीं छोड़ती है अंत में उसकी तपस्या को देख भावी पसिज्जाती है और अपनी छोटी अंगली को चीर कर उसमें से अम्रित उसके पती के मुह में डाल देती है करवा का पती तुरन स्रीगडेश कहता हुआ उठबहता है इस प्रकार प्रभुक्रिपा से उसकी छोटी भावी के माध्यम से करवा को अपना सुहाग वापस मिल जाता है ही स्रीगडेश मागवरी जिस प्रकार करवा को चीर सुहागन का बर्दान आपसे मिला है वैसा है शब सुहागिनों को मिले एक कन्य कथा के अंसार इस कथा का सार यह है कि शाक प्रस्तपुर बेद्धर्मा ब्रामण की वाहिता पुत्री बिर्वती ने करवा चोट का ब्रत किया था नियमान सार उसे चंद्रोदे के बाद भोजन करना था परंतु उससे भूख नहीं सही गई और वह ब्याकुल हो थी उसके भाईयों से अपनी बहन की ब्याकुलता दीखी नहीं गई और उन्होंने पीपल की आर में आतिसबादी का सुन्दर प्रकास फैला कर चंद्रोदे दिखा दिया और बीर्वती को भोजन करा दिया परडाम यहुआ कि उसका पती ततकाल अधिर से हो गया अधिर बीर्वती ने 12 महिने तक प्रतेक चतुर्थी को ब्रत रखा और करवा चोद के दिन उसकी तपस्या से उसका पती पुनह प्राप्त हो गया पुराडों के अंसार कारवा नाम की एक पती ब्रता धोबीन अपने पती के साथ तुंग भद्रा नदी के किनारे इस्थि गाउं में रहती थी उसका पती बुर्हा और निर्बल था एक दिन जब वह नदी के किनारे कपड़े धो रहा था तभी अचानक एक मगर मच्छ वहां आया और धोबी के पए अपने दातों में दबाकर यम लोक की ओर ले जाने लगा ब्रिध पती यह देख घबराया और जब उससे कुछ कहते नहीं बना तो वह करवा करवा कहकर अपन की पुकार सुनकर धोबीन करवा वहां पहुची तो मगर मच्छ उसके पती को यम लोक पहुचाने ही वाला था तब करवा ने मगर को कच्चे धागे से बात दिया और मगर मच्छ को लेकर यमराज के द्वार पहुची उसने यमराज से अपने पती की रच्छा करने की गु और बोली ये भगवन मगरमच ने मेरे पती के पेर पकड़ लिये हैं आप मगरमच को इस अपराद के डंड सुरू नरक भेदने। करवा का साहस्दे यमराज भी डर गए और मगर को यमपूरी भेद दिया साथी करवा के पती को दिरखाई होने का बरधान दिया तबसे काति क्रिश्न की चतुर्थी को करवा चौत ब्रत का प्रचलन में आया जिसे इस आधुनिक युग में भी महिलाएं अपने पूरी भक्त की भाव के साथ करती हैं और भग्मान से अपने पती की लंबी उम्र की कामना करती हैं अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें कमेंट करें शेयर करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ओल पर सिट करने ताकि आगे आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुच सके धान्यवाद